और अगर आपने मुझे Unacademy पर अभी फॉलो नहीं किया तो कर सकते हैं। जो Unacademy का लर्निंग एप्लीकेशन है इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। आफ्टर then आप मुझे वहाँ पे सर्च करके फॉलो कर सकते हैं, या फिर सिंपली इसका लिंक दिया हुआ है आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि अपने जो यूट्यूब के अलावा जो अदर वीडियोज है वो आपको यहाँ पर मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो हमारी लास्ट वीडियो क्विज थी आपके लिए। हाल ही में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता अमित पंघाल को इस साल अर्जुन पुरस्कार के लिए चुना गया है। यह किस खेल से संबंधित है? ये हमारे कल के वीडियो क्विज थी, तो इसका राइट आंसर था आपका बॉक्सिंग। इनका संबंध है बॉक्सिंग से। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना था इसका। अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। देखिए आज का पहला प्रश्न है अपना, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जिसको यूएनईपी कहते हैं शॉर्ट में, ने किसे चैंपियंस ऑफ the earth नामक पुरस्कार के लिए चुना है? तो आपका आंसर होगा ये चुना गया है दोस्तों Narendra Modi plus Emmanuel Macron. इन दोनों को जो है, जो ये यूएनईपी है इसके द्वारा एक पुरस्कार दिया जाता है, चैंपियंस ऑफ the earth नाम का पुरस्कार दिया जाता है, और इन दोनों को इस बार इसके लिए चुना गया है, Narendra Modi plus Emmanuel Macron. इन दोनों की अगर मैं बात करता हूं तो नरेंद्र मोदी के जी के बारे में आप सभी जानते हैं, हमारे भारत के ये अभी प्रधानमंत्री हैं। और अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इमैनुएल मैक्रोन के बारे में, तो ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं अभी प्रेजेंट में। ठीक है, ये भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है, जो इमैनुएल मैक्रोन है ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं अभी प्रेजेंट में। तो इन दोनों के लिए इसको चुना गया है, इसके लिए चुना गया है। देखिए अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इस पुरस्कार की, चैंपियंस ऑफ the earth, इस पुरस्कार की मैं बात करता हूँ तो इसे टोटल पांच श्रेणियों में पुरस्कार दिया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, एक लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है, एक नीतिगत नेतृत्व के लिए जाता है, और एक कार्यवाही व प्रेरणा के लिए दिया जाता है, और एक उद्यमिता विजन के लिए, और एक विज्ञान एवं नवाचार के लिए। ऐसे मिला के टोटल पांच क्षेत्रों में पुरस्कार दिया जाता है। लेकिन अभी यहाँ पे हम बात करते हैं इन दोनों पर्सन्स की, तो इन दोनों को ये पुरस्कार जो दिया गया ये दिया गया है नीतिगत नेतृत्व के लिए ये पुरस्कार दिया गया, यानी कि जो नीतिगत श्रेणी है, नीतिगत नेतृत्व की श्रेणी, इसी के तहत इन दोनों को ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर बात यहाँ पे करते हैं, देखिए ये क्यों दिया गया है पुरस्कार, तो ये पुरस्कार दिया गया है फ्रेंड्स इन दोनों नेताओं ने जो पर्यावरण संरक्षण के लिए कई सारे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है और पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में अपना अतुल्य योगदान दिया है, उसी के लिए ये पुरस्कार इनको दिया गया है। ठीक है, और ये किसके द्वारा दिया जाता है, यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म होता है। ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है इसका फुल फॉर्म, तो आपको ध्यान रखना है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में कहते हैं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम इसको, और इसी के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। देखिए अगर मैं बात करता हूँ यूएनईपी की, तो ये एक तरीके से एक संगठन आप कह सकते हो, और ये एक पर्यावरण संरक्षण के लिए कार्य करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण है, जो कि पर्यावरण के संरक्षण के क्षेत्र में कार्य करता है, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए इसकी जो ये पुरस्कार की शुरुआत हुई थी ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। 2005 में इस पुरस्कार की शुरुआत की गई थी, पहली बार ये पुरस्कार दिया गया था 2005 के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अपना, हाल ही में यूएनईपी ने किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को उद्यमिता विजन श्रेणी में चैंपियंस ऑफ अर्थ पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो आपका आंसर होगा ये किया गया है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। देखिए ये जो पुरस्कार है मैंने अभी फर्स्ट क्वेश्चन ऊपर डिस्कस किया था, उसी श्रेणी का वही पुरस्कार है सेम ये, और उसी के साथ ही पुरस्कार दिया गया है। लेकिन यहाँ पे जो कैटेगरी है ये अलग कैटेगरी है। यहाँ पे टोटल मैंने जैसे कि अभी ऊपर आपको बताई थी पाँच कैटेगरी है यहाँ पे, जिसके अंदर ये जो पुरस्कार दिया गया है इंटरनेशनल एयरपोर्ट का वो दिया गया है उद्यमिता विजन के तहत, ठीक है। उद्यमिता विजन वाला जो कैटेगरी है उसके तहत ये पुरस्कार दिया गया है यूएनबी के द्वारा। और ये किसको दिया गया है तो ये दिया गया है जो कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो कि भारत में है, और इसी प्लेटफॉर्म मतलब इसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। देखिए अगर ये बात करते हैं तो ये पुरस्कार इसको इसलिए दिया गया है आपको, जैसा कि मैंने एक बार बताया था जब ये यहाँ पे बना था, जो कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट है विश्व का एकमात्र ऐसा एयरपोर्ट बन चुका है, पहला एयरपोर्ट है जो पूर्णतया सौर ऊर्जा संचालित एयर एयरपोर्ट है। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है यहाँ से, और इसी के लिए यहाँ पे इसको ये पुरस्कार के लिए चुना गया है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। ये यहाँ पे आपको ध्यान में रख लेना, ठीक है। अब देखिए यूएनईपी के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया, ऊपर भी हमने वही बात की थी, वही सेम पुरस्कार है। थोड़ा सा अगर मैं बात करता हूँ यूएनईपी की, तो यूएनईपी जो है वो इसका जो हेडक्वार्टर है आपको ज़रूर ध्यान रख लेना है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नैरोबी केन्या में। नैरोबी केन्या जो है, नैरोबी केन्या की सिटी है एक, और उसी के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और इसके जो अध्यक्ष हैं वो है एरिक, एरिक इसके अभी प्रेजेंट में अध्यक्ष है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने दूरसंचार आयोग का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो एक केंद्र सरकार जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके द्वारा जो दूरसंचार आयोग है हमारे इंडिया का, उसका भी नाम जो है चेंज कर दिया है, और इसका जो नया नाम है वो क्या रखा गया है ये पूछा गया है यहाँ पे। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डिजिटल संचार आयोग। देखिए जो दूरसंचार आयोग का नया नाम बदल कर क्या रखा गया है, डिजिटल संचार आयोग इसका नया नाम रख दिया गया है। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, जो डिजिटल संचार आयोग के अध्यक्ष है वो कौन है, तो आपको बताना है जे एस दीपक। जे एस दीपक अभी प्रेजेंट में जो है दूरसंचार आयोग जिसका नया नाम है ये डिजिटल संचार आयोग, इसके नए अध्यक्ष है जे एस दीपक। फिर देखिए स्टीफन लाफेंस किस देश के प्रधानमंत्री हैं जिनको अविश्वास प्रस्ताव की वजह से अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा है?
ठीक है, तो आपका राइट आंसर होगा स्वीडन। देखिए यहाँ पे जो स्वीडन है उसके प्रधानमंत्री का नाम पूछा जाए तो आपको बताना है स्टीफन लाफेन से। लेकिन हाल ही में जो है इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, मतलब कि इनके खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव था उसमें ये अपना बहुमत सिद्ध नहीं कर पाए और इसी वजह से इनको जो है अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा है। ठीक है, जिन दोस्तों का अविश्वास प्रस्ताव के बारे में पता नहीं है, मैंने एक पर्टिकुलर इसके बारे में वीडियो बनाया था, उम्मीद करता हूँ आपने वो देख लिया होगा, नहीं देखा हो तो आपको प्ले में मिल जाएगी कि क्या होता है अविश्वास प्रस्ताव। ठीक है, क्योंकि अभी भारत में रिसेंटली इसको पेश किया गया था अविश्वास प्रस्ताव को। फिर देखिए अपना अगला प्रश्न है, सरकार ने जीएसटीएन को 100 प्रतिशत सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी में बदलने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। सरकार के पास अब तक जीएसटीएन का कितना प्रतिशत हिस्सेदारी है? तो देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, सरकार के पास अब तक कितना प्रतिशत जीएसटीएन की हिस्सेदारी है, तो आपको बताना है उनचास प्रतिशत। देखिए जो जीएसटीएन जो एक नेटवर्क है, एक तरीके से जीएसटीएन नेटवर्क है जिसका फुल फॉर्म है goods and service tax network, इसका फुल फॉर्म है। ये भी यहाँ पे जैसे जीएसटी की फुल फॉर्म तो बार बार पूछी जाती है, एक बार यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा चुकी है जीएसटीएन की फुल फॉर्म। तो ये सेम वही है, यहाँ तक तो जीएसटी तक तो सेम है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स आगे नेटवर्क आपको जोड़ देना है, एन का मीन्स है यहाँ पे नेटवर्क। तो ये फुल फॉर्म भी आपको ध्यान में रखनी है। और देखिए जो जीएसटीएन नेटवर्क है इसके जो मतलब कि सरकार के पास जो हमारी गवर्नमेंट है उसके पास इसकी अब तक उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी है और जो बाकी की इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी है वो एक जो चार टोटल चार निजी संस्थाएँ हैं उनके पास है इसकी इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अभी सरकार ने एक प्रस्ताव मंजूर कर दिया है, पारित कर दिया है और इस प्रस्ताव के तहत जितने भी जो इसकी टोटल हंड्रेड हंड्रेड प्रतिशत हिस्सेदारी जो है वो सरकार लेने वाली है। यानी कि अब तक तो सरकार के पास इसकी उनचास प्रतिशत है, लेकिन आगे आगामी समय में सरकार इसका पूर्ण स्वामित्व वाली जो है मालिक बन जाएगी इसका। ठीक है, मतलब कि पूरा हंड्रेड प्रतिशत स्वामित्व किसके पास होगा, गवर्नमेंट के पास होगा इसका। ये यहाँ पे अपडेट हुई है इसमें। ठीक है, अब बात यहाँ पे करते हैं, देखिए जीएसटीएन का हेडक्वार्टर भी आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। जो जीएसटीएन नेटवर्क है इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली के अंदर। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न, देखिए हाल ही में बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल अस्त्र का पश्चिम बंगाल के कलाईकुंडा एयरपोर्ट में सफल परीक्षण किया गया है, इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो देखिए इसका नाम है, ये जो आप देख रहे हो फोटो में बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल है अस्त्र, और इसका जो है हाल ही में सफल परीक्षण किया गया है। कहाँ पे? जो पश्चिम बंगाल का कलाईकुंडा एयर एयरपोर्ट है वहीं पे इसका सफल परीक्षण किया गया है। ये किसके द्वारा निर्मित है? तो आपको बताना है डीआरडीओ के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। डीआरडीओ यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, ये एक स्वदेशी मिसाइल है ये, जिसका निर्माण हमारे इंडिया के द्वारा किया गया है डीआरडीओ के द्वारा।
अब बात करते हैं, देखिए इसका थोड़ा सा आपको एक भी यहाँ पे भी ध्यान रख लेना है, ये जो मिसाइल है ये मतलब कि हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, ठीक है। और इसको जो अभी लॉन्च किया गया है, परीक्षण जो इसका किया गया है वो किया गया है जो सुखोई थर्टी नामक जो विमान है, लड़ाकू विमान सुखोई थर्टी नामक जो लड़ाकू विमान है उसी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न, हाल ही में संपन्न जी फोर सदस्य देशों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया है? तो आपका आंसर होगा ये किया गया है जो हमारे भारत के अभी प्रेजेंट में विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है सुषमा स्वराज, इन्हीं के द्वारा अभी हाल ही में जो जी फोर सदस्य देशों की मीटिंग हुई है उसका प्रतिनिधित्व किया गया है, ठीक है। देखिए जी फोर सदस्य देशों का मतलब यहाँ पे एक टोटल चार देशों का समूह है और उसी को नाम दिया गया है जी फोर, ठीक है। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अगर मैं चार सदस्य देश जो इसके न है उनके नाम की बात करता हूँ तो इसमें हमारा इंडिया तो शामिल ही है, इसके अलावा तीन जो देश है उसमें ब्राज़ील शामिल है, उसके अलावा जापान शामिल है और जर्मनी शामिल है। तो ये तीनों चारों नाम आपको जरूर ध्यान रख लेना, ठीक है। इंडिया के अलावा ब्राज़ील, जापान और जर्मनी, ये तीनों नाम आपको इसको जरूर ध्यान रखना है। जी फोर के ये सदस्य देश हैं। अब यहाँ पे देखिए बात करते हैं जी फोर का मकसद क्या है, इस संगठन का क्यों इसको क्रिएट किया गया है इस जी फोर संगठन को, ठीक है। तो देखिए ये जो काम है इसका जी फोर सदस्य देशों का, इसका जो कार्य वो है जो संयुक्त राष्ट्र है यानी कि यूनाइटेड नेशन है, यूनाइटेड नेशन सुरक्षा परिषद, उसके अंदर स्थायी सदस्यता के लिए एक दूसरे का ये क्या करते हैं, सहयोग करते हैं और उसी के लिए इसको क्रिएट किया गया था इस संगठन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में वित्त मंत्रालय द्वारा जन धन दर्शक नामक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है, इसका उद्देश्य क्या है? देखिए यहाँ पे जो जन धन दर्शक नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है, जिसको यहाँ पे किसके दो मतलब कि इसका मकसद क्या है उस लॉन्च करने का, तो इसका मेन मकसद है वित्तीय सेवाओं केंद्रों की जानकारी देना, यानी कि जितने भी जो मतलब कि नियरेस्ट वित्तीय सेवा केंद्र है वो सारे इसके अंदर आपको मिलेंगे। आपको ये इन्फॉर्मेशन देगा कि कहाँ पे वित्तीय सेवा केंद्र है आपके आसपास, ठीक है। वित्तीय सेवा केंद्र मतलब कि जो बैंक है या फिर जो डाकघर हैं, ऐसी जो मतलब कि जो वित्तीय उपलब्ध वित्त उपलब्ध करवाते हैं, जो पैसे वगैरह से रिलेटेड जो संस्थाएं हैं उनके बारे में ये इन्फॉर्मेशन देता है और इसी को यहाँ पे लॉन्च किया गया है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट हमारा प्रश्न देखिए, हाल ही में किस दिन को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया है या मनाया गया है? तो आपका आंसर होगा 27 सितंबर को। 27 सितंबर को जो है वर्ल्ड टूरिज्म डे के रूप में मनाया गया है या विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर बात करते हैं इसकी शुरुआत जो हुई थी मनाने की, वो हुई थी 1980 से, ठीक है, 1980 में इसको पहली बार मनाया गया था। और इसकी जो शुरुआत की गई थी मनाने की, वो किसके द्वारा की गई थी, तो वो की गई थी जो संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन है, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन, उसी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। यानी कि शॉर्ट में कहते हैं इसको U N W T O, U N W T O के द्वारा इसको शुरू किया गया था पर्यावरण दिवस के, मतलब कि पर्यटन दिवस के रूप में मनाने के लिए। अगर बात करते हैं यहाँ पे देखिए, इसकी एक और इम्पोर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, वो है इसका विषय। इस बार जो इसका विषय है या फिर इसका विषय थीम है वो क्या रहा है, ये यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है। तो आपको बताना है इस बार का जो इसका थीम है या विषय है वो है पर्यटन व डिजिटल परिवर्तन। पर्यटन व डिजिटल पर्यटन इसका जो है आपका बार का इसका विषय है, ठीक है। नेक्स्ट अपना प्रश्न देखिए, हाल ही में जारी Times Higher Education World University Ranking 2018 में किस यूनिवर्सिटी को पहला स्थान मिला है, पहली रैंक मिली है? तो आपका आंसर होगा जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसको इसमें फर्स्ट रैंक मिला है। लेकिन अगर यहाँ पे क्वेश्चन अगर पर्टिकुलर इंडिया का पूछा जाता है कि इंडिया में किस यूनिवर्सिटी को पहला स्थान मिला है, तो इंडिया में जो मिला है वो मिला है आई I S C, यानी कि जो यहाँ पे आई I S C है इसको जो बेंगलोर के अंदर स्थित है इसको इसमें पहला रैंक मिला है अगर पर्टिकुलर इंडिया की बात करते तो। और वर्ल्ड वाइड की बात करते हैं तो जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है इसको इसमें पहला स्थान मिला है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे मिला है जो आप देख रहे हो, यहाँ पे इंडिया की बात करता हूँ तो आई I T Indore को मिला है और तीसरा मिला है आई I T Mumbai को, केवल इंडिया की अगर बात करते तो। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, किस देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसको I am F कहते हैं शॉर्ट में, ने अपनी अब तक की सबसे बड़ी लोन राशि उपलब्ध करवाई है? तो देखिए यहाँ पे आपका आंसर होगा अर्जेंटीना। देखिए अर्जेंटीना को हाल ही में जो I am F है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसने अपनी अब तक की सबसे बड़ी लोन राशि इसको जो है उपलब्ध कराई है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रश्न है। और जो लोन की राशि है वो है सत्तावन पॉइंट एक बिलियन डॉलर, एक बिलियन की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ना कि मिलियन की, ठीक है। तो सत्तावन पॉइंट एक बिलियन की सहायता राशि आप लोन के रूप में, मतलब कि जो अर्जेंटीना है इसको उपलब्ध करवाई है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने, और ये इसका अब तक का सबसे बड़ा लोन राशि है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अब बात करते हैं, देखिए जो आज की क्विज है आपके लिए, इसका आंसर आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो देखिए क्वेश्चन आज का, हाल ही में किस राज्य को पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन द्वारा गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया है? तो जो भी आपका आंसर है इससे रिलेटेड आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। I hope आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। सो अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक प्लस ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा, जो भी आप फेसबुक व्हाट्सअप यूज करते हैं। तो आज के इस लेसन में इतना ही। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।